Welcome back to my channel. आज की क्लास में मैं आपको कलर्स में कूल कलर्स और Warm Colors के बारे में बताऊंगी। जैसा कि लास्ट क्लास में आपने देखा था कि मैंने आपको color wheel के बारे में बताया था, और एक बार फिर से रिमाइंड करा दूंगी, color wheel में तीन तरह के कलर्स को मिलाकर बनता है, प्राइमरी कलर्स, सेकेंडरी कलर्स और टर्शरी कलर्स। तो color wheel I hope कि समझ में आ गया होगा आप लोगों को बहुत अच्छी तरह, बहुत इजी है। जिन लोगों ने लास्ट वीडियो नहीं देखी है उनको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर यह भी मैं बताती चलूँ कि color wheel को इन्वेंट करने वाला कोई और नहीं, द फेमस साइंटिस्ट न्यूटन थे, जिनका पूरा नाम है सर इसाक न्यूटन। बात करते हैं कूल एंड वार्म की। कूल एंड वार्म से हम सभी लोग वाकिफ़ हैं, लेकिन कभी हम ये ध्यान नहीं देते कि जो ठंडी चीज़ें हमारे आसपास हैं उनका क्या कलर है और जो गर्म चीज़ें हैं उनका क्या कलर है। तो अब ध्यान दीजिएगा और देखिएगा। यहाँ पर अगर बात करें वार्म की, गर्म की, तो गर्म में सबसे गर्म चीज़ होती है आग। तो आग में तीन कलर्स होते हैं, वो तीनों कलर्स होते हैं ऑरेंज, येलो और रेड। ये तीनों ही गर्म कलर्स की लिस्ट में आते हैं। तो हमें नेचर भी बताता है कि कौन सा कलर गर्म है और कौन सा कलर ठंडा है। उसी तरह से जब हम कोल्ड की बात करते हैं तो कोल्ड का मतलब होता है ठंडा। हमारे आसपास वो सारी चीज़ें ठंडी जो होती हैं उनका कलर भी, जो color wheel में लाइट कलर्स दिए गए हैं जो आंखों को ठंडक पहुंचाते हैं, जैसे पानी का कलर है वो ब्लू कलर है, स्काई का कलर है वो ब्लू है, और ग्रीन कलर है, ग्रीनरी है, पेड़ है, पौधे हैं। कूल कलर्स में तीन कलर्स आते हैं, ग्रीन, ब्लू और पर्पल। Warm Colors में भी तीन कलर्स आते हैं, रेड, ऑरेंज और येलो। आई होप कि आपको कलर्स के नेचर के बारे में, कूल कलर्स के बारे में, Warm Colors के बारे में काफ़ी कुछ समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।